कोई भी उद्यम हम करने जाते है तो उसके पाच महत्वपुर्ण आयाम है पहला है संसाधन यानि रिसोर्स कोई भी व्यवसाय की जो अभश्यक्ता है उसमें चीजें जो लगती है उसको रिसोर्स हम कह सकते हैं हम टेलरिंग का इंगुदारन लेंगे, अगर हम टेलरिंग का व्यवसाय करने जा रहे हैं, तो उसके लिए मशीन्स लेना, उसके लिए धागा लेना, आप अगर कॉटन कपड़े में काम करना चाहते हो, तो कॉटन का कपड़ा लाना, सिल्क में करना है, तो सिल्क का कपड़ा लेना ये सब रिसोर्स इसके अंदर संसाधन के अंदर आता है दूसरा है श्रम शक्ति याने लेबर चलो आज अपने व्यवसाय की शुरुब शुरुबात की है आप आज खुद ही कर रहें लेकिन कल चलके जैसे आपके व्यवसाय में व्रुद्धी होगी तो आपको और शाबित होंगे ऐसे आपको कहां मिलेंगे ये भी ढूणना ये अवश्यक्ता है तीसरा है संशोधन याने रिसर्च आपको लगेगा कि मैं तो एक छोटे से मुलक में रहती हूँ देहात में रहती हूँ तो मैं कहां रिसर्च करने जाओंगी रिसर्च का मतलब ऐसा है मार् चुटा पहोगे वो बनाने के लिए आपको कितना खर्चा आएगा और उसको आप कहां बेचे तो इस चीज की आवश्यक्ता आजो बाजी वाले समाज को है क्या जो चीज आप बना रहे हो उसको लेने वाले खरीदिदार मार्केट है क्या इसका रिसर्च आपको करना होगा नहीं तो मैं मुंबई से हूँ तो अगर आप यहां नेटिंग का ट्रेनिंग जया है और आप स्वेटर बना रहे हैं और आप वेचने मुंबई ले तो आपका स्वेटर खरिदने वाले वहाँ कोई नहीं भूंगे तो कि वहाँ सर्दी इतनी होती नहीं इसके लिए ये मार दुपान करित नहीं हो सकेंगे चौधा है धन याने उसके लिए फाइनांस जुटाना उसके बारे में हम और थोड़ा विस्तर से सोचेंगे और पाच्वा महत्वपूर्ण बिंदू है वो मार्केट है मैंने मेरे बैंकिंग करियर में बहुत सारी ऐसी महिलाई देखी है जो कुछ न कुछ काम करती है अच्छा कुछ बनाती है लेकिन अच्छा मार्केट ना मिलने से या खरीदने वाले लोग अच्छी किमत में खरीदने वाले लोग ना मिलने के कारण जितना मुनाफ़ा उनको ह होना चाहिए उतना नहीं होता है ऐसा दिखने में मिलता है इसलिए मार्केट ढूंडना और बाद में उद्यम तय करना यह बहुत आवश्य बहुत बार होता उल्टा है कि महलाए पहले बनाना चालू करती है और बेचने के लिए बाद में निकलती है तो मार्केट उन्हें जितना ही मातरा में चाहिए उतना नहीं मिलता है तो मार्केट के बारे में बहुत बारी की से सोचना यह उद्यमिता की एश्यस्विता का एक बहुत बड़ा पहलो है या आयाम है अभी हम फिर से फाइनांस याने धन के बारे में थोड़ा विस्तार से ज मिलेगा क्या तो हम उनको जवाब देते हमिलेंगा क्या करना चाहते हो नहीं पहले आप बताए कि लोन मिलेगा क्या बाद में हम सोचें तो पहली आवश्यक्ता इसकी यह है कि आपके मन में आपका Business Plan पहले तयार होना चाहिए बाद में पैसा बचाने का आपने सूचना चाहिए करके हम व्यवसाइद करेंगे ऐसा कभी नहीं होता है यह उल्टी चाल हो जाएगी इसके लिए अगर आपको व्यवसाइद करना तो लोगों को आवज चाकता है कि आपको करजा लेना है तो लिए तो लोगों को लगता है कि कोई चार्डेड अकाउंटन से बनाया हुआ बड़ा बड़ा ऐसा कुछ प्रोजेक्ट रिपोर्ट चाहिए मैं तो मांते हूं कि इतने बड़े प्रोजेक्ट रिपोर्ट की छोटे व्यवसाय के लिए कोई अवश्यक्ता नहीं होती लेकिन आप ज उसको 150 में डालेंगे इसका मतलब है पाज चीजे बनाले का खर्चा 100 रुपया बेचने की कीमत 150 रुपया आपका मुनापा ऐसे आज आप पाज बना रहे हैं कल कितना बनाओगे और कितना बनाओगे आगे वाले 5 सालों में आपका व्यवसाय केस से बढ़ेगा इसको प्रो मार्जिन इसका मतलब है कोई भी व्यवसाय करने के लिए खर्चा आ रहे हैं तो आप अपने खुद की तरफ से कितने पैसे इतने डाविसमिट डालोगे उसको मार्जिन कहा जाता है और कम से कम बैंक 10 परसेंट 20 परसेंट 25 परसेंट ऐसे मार्जिन के बिना जनरली कोई लो अवश्यक्ता है अर्था यह आउशतम राश्य होगी बाकी राश्य देने के लिए बैंक आपके साथ में हैं तीसरी यशस्वी उद्यमिता के और यशस्वी बैंक खाता चलाने की जो अवश्यक्ता है वो है जिस चीज के लिए अपने करजा लिया है उसी चीज के लिए उस तो आपको उसकी किष्ट वापस करने में हमेशा कोई ना कोई आपत ही आजाएगी तकलिफ हो जाएगी इसलिए जिस काम के लिए पैसा लिया उसके लिए ही उसका उप्योग करना यह अनिवाई है चोधा है किष्ट वापसी में यह मिलता आपने इन पीए शब्द सुना होगा अगर तीन मेने आपकी किष्ट समय पे नहीं आती है तो बैंक आपके खाते को इन पीए कर देती है इसका मतलब ऐसा होता है कि अगर एक बार आपका खाता इन पीए हो गया तो आपको फिर से करज मिलने का लोन लेने का कोई मौका उपलब्द नहीं है और आप ऐसा सोचती होगी कि भातिया मेला बैंक में नहीं सही तो और कोई बैंक से में लेनुगी लेकिन ऐसा नहीं होता है आजकल कंप्यूटर है और सिबिल नाम की एक प्रडाली बैंकर्स के लिए उपलब्द है जिसके जरिये आप करें खाते के बारे में जानकारी अन्य बैंकों को भी दे जाती है इसलिए एक बैंक में आपका खाता खराब हो गया तो कोई दूसरा बैंक भी आपको इसके लिए लोन नहीं देगा इसलिए किष्ट वापसी में नियमित्ता रखना टाइम ली रीपेमेंट यह बहुत बहुत महत्वक होड़ना इसी बात है अब है व्यावसाय तो मैंने पहले भी जैसे बताया कि पूरे साल में समान नहीं होता है व्यावसाय की एक गती होती है आज यहाव साय तो कल बढ़ेगा फिल से नीचे आएगा फिल से बढ़ेगा ऐसी एक गती व्यावसाय की होती है लेकिन आपकी किष्ट है ये माई है वो हर मैंने आपको समान देनी होगी इसलिए जिस समय आपके पास ज्यादा पैसा ज्यादा मुनिका आया है उसमें से आपको दो किष्ट के पैसे बाजू में रखना अलग से रखना यह बहुत बहुत जरुरी है वैसे आपात काल की व्यवस्ता मानों आप कुछ काम करें और आप भी बिमार हो गई तो आपका काम बंद होगा काम बंद हो गया तो यह उसाय बंद होगा मुनाफा बंद होगा ऐसी स्थि होता है कि आपका जो मिला हुआ हुआ मुनाफा है उसका आप कैसा हो यह बान की चलिये कि जितना भी पैसा हमारे पास आता है वह हमें कम ही लगता प्योंकि हमारे आवश्यक्ता बढ़ती जाती है लेकिन हर समय जितना भी पैसा हमारे घर में आता है वो चाहे व्याउसाइट से हो या चाहे सेलरी से हो इसमें से 20 से 30 प्रतिशत रकम आपको हमें इंशाब बचत के रूप में, LISC के रूप में, पोस्ट आपिस में कही न कही रकम रखनी चाहिए तो ही आपका जो बुढ़ापी का समय है, वो बुढ़ापी का समय जग आपको और दवाईों की कुछ न कुछ आवश्चक्ता होगी, आप और कमा नहीं कपाओगे, इस समय के आवश्चक्ता हो के लिए अलग रखना होगा और मुनाफे का कुछ न कुछ हिस्सा आपकी ड्रवसाय की वृद्धी के लिए भी आपको डालना होगा अगर आप इन सब चीजों को ध्यान रखते हैं, तो मुझे लगता है कि आप यसस्वी उत्यमी जरूर बन जाएं और ऐसा कहा जाता है कि आप अगर उड नहीं सकते तो दोड लगाओ, दोड भी नहीं सकते तो चलते रहो और चल भी नहीं सकते तो जैसे बच्चे रेंगते हैं वैसे रेंगते रहो एक नेरी दिन चोटा बच्चा जैसे रेंगते रेंगते खड़ा होता है चलता है आगे आगे बढ़ता है दोडने लगता है वैसे व्योसाइट के पाइदानों पे भी रेंगते रेंगते चलते चलते दोडते दोडते आ आप कभी न कभी जरूर उडान भर सकोगे यह मेरा विश्वा से और भारतिय मेला बैंक आपके साथ में हैं धन्यवाद